हमारा टॉपिक है separation of substances. Separation of substances में क्या है, हमारे पास मिक्सचर है। अब मिक्सचर्स क्या होते हैं? Mixtures are made up of two or more substance, okay, mixed in any quantity. ये लाइन लिखना जरूरी है कि किसी भी क्वांटिटी में हम उन्हें मिक्स कर सकते हैं। जैसे आपने सॉल्ट को और शुगर को मिक्स कर लिया, ओके, तो कोई भी आप ज़्यादा ले सकते हो, कोई भी कम ले सकते हो। अगर मैं सबको कहूँ कि सॉल्ट और शुगर का मिक्सचर बनाओ, मान लो पाँच स्टूडेंट्स हैं, तो सब अपना अलग अलग बनाएँगे, किसी का शुगर ज़्यादा होगा, किसी का सॉल्ट ज़्यादा होगा, सबकी क्वांटिटी अलग अलग होगी। तो ऐसे जो सब्सटेंसेस होते हैं मिक्स होते हैं, मिक्सचर में दो या दो से सब्सटेंसेस ज़्यादा से मिलके बने होते हैं, उनको हम मिक्सचर कहते हैं। देखिए ये रही मिक्सचर की exact define. Mixture consist of two or more substance mixed together in any proportion. अब हमारे पास दो तरह के मिक्सचर होते हैं, एक होता है होमोजीनियस मिक्सचर और एक होता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर। देखिए जो मैंने आप वाटर है, वाटर में आपने सॉल्ट को डिसोल्व किया, सॉल्ट सोल्यूशन, ये जो है ये आपका होमोजीनियस मिक्सचर है। क्यों? क्योंकि इसकी सेम कंपोजिशन होती है थ्रू आउट द मिक्सचर और कंपोनेंट्स जो होते हैं वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, मीन्स कि हर जगह आपको सेम सेम मिलेगा। अब जितनी बार भी इस सॉल्यूशन को टेस्ट करेंगे आपको सेम टेस्ट आएगा। हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है जहां पे कंपोजिशन जो होती है, बनावट जो होती है ना, हर जगह सेम नहीं होती। अब जैसे मैंने आपको नमक और चीनी कही थी, नमक और चीनी को जब आप मिक्स करेंगे, आप जब टेस्ट करेंगे तो कभी आपको नमक ज़्यादा लगेगा, कभी आपको चीनी ज़्यादा लगेगी, हर बार आपका अलग अलग टेस्ट आएगा। तो इसमें कंपोनेंट्स जो होते हैं वो नॉन यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। तो ये होमोजीनियस मिक्सचर है। तो अब इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है difference between homogeneous mixture and heterogeneous mixture. तो पहला आप पॉइंट ये लिखेंगे, homogeneous mixture is that has the same composition throughout, और उसमें आ जाएगा is heterogeneous mixture is which is that which do not have same composition throughout. दूसरा पॉइंट आप लिखना, composition components are uniformly distributed, components are not uniformly distributed. और तीसरा आप इनमें से कोई भी एग्जाम्पल ले लेना। अब जो हमारा लेसन है कि हमें इन मिक्सचर्स के कंपोनेंट को सेपरेट करना है। अब क्वेश्चन ये है कि हमें सेपरेट करने की क्यों जरूरत पड़ती है। अब देखिए दाल है, आप दाल पल्सेस बनाते हैं, उसमें कंकड़ है, तो क्या आप साथ में बना देंगे? कभी कभी हमें यूजफुल कंपोनेंट्स चाहिए होते हैं इन मिक्सचर से, तो उनको सेपरेट करने के लिए फिर हमें जरूरत पड़ती है। अब सिंपल फिजिकल मेथड से सेपरेट हो सकते हैं, तो ये प्रोसीजर है, हम कैसे कैसे पढ़ेंगे। जैसे हम पहला पढ़ेंगे जो हम सॉलिड से सॉलिड, दो मिक्सचर हैं जो सॉलिड के ही हैं, जैसे मैंने आपको बताया दाल और पत्थर, इन दोनों के मिक्सचर सॉलिड ही हैं, तो इनको हम कैसे सेपरेट करेंगे। फिर एक सॉलिड होगा, एक लिक्विड होगा और एक लिक्विड में लिक्विड का होगा।
देखिए मिक्सचर सॉलिड में बताया था ना, hand picking, separated by picking them with hands, solid solid mixture का। अब ये मिक्सचर को होता है जब कब यूज कर सकते हैं आप मेथड, ये भी आपको याद करना पड़ेगा, जब डिफरेंट कलर, शेप और साइजेस हो और quantity of mixture is small हो। अब दाल हम जब घर में बनाते हैं वो तो थोड़ी सी होती है ना, और उसमें दाल का अलग टेक्सचर होता है और पत्थर का अलग होता है, वो देखते ही आपको पता चल जाता है। तो ये, ये रहा separating pebble from rice and dal. अब है थ्रेशिंग। थ्रेशिंग होता है आपका फार्मर्स करते हैं, भूसा होता है ना, जब आप ग्रेन्स देखते हो गेहूँ उगती है तो वो चाफ के अंदर होती है ना पूरी, तो अब उस गेहूँ के दाने को उससे बाहर निकालना, स्टॉक से बाहर निकालना, उसको कहते हैं थ्रेशिंग। अब क्या करते हैं इसमें ड्राई स्टॉक्स जो वो पूरे ये, ये रहे स्टॉक्स, इनको ना बीट करते हैं, नीचे फर्श पे मारते हैं, उनसे फिर, अ, ग्रेन्स जो हैं बाहर निकल आती हैं। अब एक, अ, प्रोसेस है हार्वेस्टिंग, मतलब होता है कि ग-, ये जो चाफ है ना, इसको खेतों में जो है ये फसल, इसको काटना और इकट्ठा करना, उसको हार्वेस्टिंग कहते हैं। अब एक मशीन आती है जिसे कंबाइन कहते हैं, वो ये हार्वेस्टिंग काटने का भी काम करती है और थ्रेशिंग का भी काम करती है, बाहर से निकालना। नेक्स्ट है विनोइंग। अब देखो विनोइंग कैसे, अब नीचे आपने वो इकट्ठा किया, उसमें आपके ग्रेन्स भी हैं और वो चाफ भी है, ओके, जो जिसके अंदर वो कवरिंग है। तो अब आप उसको करके हिलाते हैं, ऐसे हिलाते हैं। हिलाने से क्या होता है, जो लाइटर पार्टिकल्स हैं वो दूर जाके गिरते हैं और ग्रेन्स हैवियर पार्टिकल है वो यहाँ आगे गिरता है। तो विनोइंग मेथड, अब इसमें भी ये आ सकता है विनोइंग में क्या होता है, विनोइंग में mixture is allowed to fall from a height. अब ये किस प्रिंसिपल कब यूज करते हैं, जब एक आपका हैवी हो और दूसरा कंपोनेंट आपका लाइट हो। हैवी और लाइट को अलग करने में यूज करते हैं। ये जो हमारे ग्रेन्स हैं, गेहूँ के दाने, वो भारी होते हैं और उनमें जो भूसा होता है, हस्क, वो हल्का होता है। नेक्स्ट है आपका सीविंग। सीविंग क्या है, ये आटा छानते हैं ना आटे छन्नी से, ये भी मेथड है जो हम सॉलिड से सॉलिड को अलग करने में यूज करते हैं, सॉलिड सॉलिड मिक्सचर को। अब ये कैसे काम करता है, इसका लॉजिक ये है कि हम इसे एक होल वाली छन्नी से पास करते हैं, मैश, मैश, ठीक है। Sieve is a wire mesh fixed tightly in a fair, wire mesh छन्नी सी जो होती है, सबने, आप सबने देखी होगी। अब इसका क्या लॉजिक है, इसका ये लॉजिक है कि जो हम दो कंपोनेंट ले रहे हैं, एक का साइज तो छोटा हो जो छन्नी में से पास ना हो, सॉरी एक का साइज छोटा हो जो छन्नी में से पास हो जाए और दूसरे का साइज बड़ा हो, दूसरे कंपोनेंट का जो छन्नी में से पास ना हो।
ओके, अब इसमें क्या है, हैविंग स्मॉल साइज सीव के थ्रू पास हो जाता है और large particles remain on the sieve. अब ये वीट फ्लोर को हम, वीट फ्लोर में कभी-कभी फाइनली ग्राउंड फ्लोर पार्टिकल्स होते हैं ना, कोर्स पार्टिकल मोटे-मोटे, वो नहीं लेने के लिए हम उसको गेहूँ के आटे से अलग करने के लिए हम सीविंग यूज करते हैं। ये है आपका मैग्नेटिक सेपरेशन, मैग्नेट से ही या मैग्नेटिक सेपरेशन मैग्नेट से ही पता लग रहा है। अब मैग्नेट किन को अट्रैक्ट करती है, आयरन पार्टिकल्स को अट्रैक्ट करती है ना। अब ये कहाँ पे यूज होता है, जब आपको एक उसमें मैग्नेट हो और दूसरा कोई दूसरा कंपोनेंट हो, एक मैग्नेटिक कंपोनेंट हो जो मैग्नेट से अट्रैक्ट हो जाए। ओके, अब ये कैसे होता है, जो बड़े-बड़े जहाँ पे कूड़ा डंप करते हैं ना, कूड़े घर, उनमें हम ये मेथड यूज करते हैं मैग्नेटिक सेपरेशन का, कि जो आयरन स्क्रैप है ना, यानी आयरन जो वेस्ट आयरन है, कबाड़ आयरन, वो इस पे अट्रैक्ट हो जाता है और कूड़ा जो है दूसरा वो नीचे रह जाता है।